तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है अभिषेक, आप देख रहे हैं guide of mad चैनल। तो चलिए दोस्तों, आज बात करते हैं Retail Shop Accounting की। Retail Shop Accounting में आप लोगों को सबसे पहले तो ये समझना होगा कि हम लोग Retail Shop Accounting कैसे करते हैं और क्यों करते हैं। इसकी वजह सिर्फ एक है, क्योंकि जब रिटेल शॉप की अकाउंटिंग की बात होती है तो हमारे बिजनेस में कई तरह के आइटम्स इन्वॉल्व होते हैं, जैसे ग्रॉसरी, पर्सनल केयर और इलेक्ट्रॉनिक्स। तो दोस्तों ये सारे आइटम्स आपके बिजनेस में इन्वॉल्व होते हैं। और एक बात, क्योंकि इन पर मल्टीपल जीएसटी रेट भी सेट हो सकता है, तो इस वजह से भी हम लोग को ये करना पड़ता है। दोस्तों Retail Shop Accounting को पीओएस भी कहा जाता है, यानी पॉइंट ऑफ सेल। और यहाँ पर आप लोगों को बहुत ध्यान रखना है कि आपको बिलिंग फास्ट करनी है। और क्यों करनी है, वजह ये होते हैं कि बहुत सारे कस्टमर्स रिटेल शॉप में जो सामान है वो ख़रीदने आते हैं और आपको उन बिलिंग को बहुत ही तेज़ी से करना होता है। जैसे कि आपने मॉल्स के अंदर देखा होगा, रिलायंस फ्रेश में देखा होगा, अलग-अलग शॉप्स होती हैं जिनमें रिटेल शॉप पे कई सारे प्रोडक्ट्स अवेलेबल होते हैं और आपको उन सारे प्रोडक्ट्स की डीलिंग करनी होती है। और एक साथ एक टाइम पर अलग-अलग प्रोडक्ट्स लेकर कस्टमर जाता है, तो आपको बिलिंग का एक फास्ट तरीका भी सीखना होगा। तो इस वीडियो में मैं आपको वो भी बताऊंगा। साथ ही आपको ये भी पता चलेगा इस वीडियो में कि फास्ट डेटा एंट्री कैसे की जाती है, फास्ट डेटा एंट्री करने के लिए tally prime आपको कैसे मदद करेगा। और दूसरा कि मोड ऑफ पेमेंट जो होता है इसमें वो भी मल्टीपल हो सकता है, यानी कि हमारा जो कस्टमर है वो हमें पेमेंट कई तरह से कर सकता है, जैसे कैश से, क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से और पेटीएम से, यानी बहुत सारे मल्टीपल मोड ऑफ पेमेंट भी यूज़ होते हैं। इस वजह से भी हम लोग को पीओएस इनवॉइस करना पड़ता है। दोस्तों साथ ही एक और बात मैं आपको इसमें बताऊंगा और वो ये है कि आपके पास स्टॉक की रिपोर्टिंग कैसे पता चलेगी आपको, कितना स्टॉक आपके पास अवेलेबल है, कितना स्टॉक आपने सेल कर दिया है और पर डे की जो सेल है आपकी कितनी है। ये सारी बातें आज इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए ताकि आपको मिले कंप्लीट जानकारी और आज इस वीडियो में आपको कंप्लीट नॉलेज मिल जाएगी। पीओएस invoicing के बारे में आपका कंप्लीट नॉलेज आज क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो और आपको सिखाते हैं tally prime पर कैसे करेंगे पीओएस invoicing.
तो चलिए दोस्तों बात करते हैं रिटेल शॉप की अकाउंटिंग की। और सबसे पहले हम लोग क्रिएट कर लेते हैं कंपनी tally prime में, और यहाँ पर हमने क्रिएट की एक कंपनी और कंपनी का नाम हम दे देते हैं Retail Shop Accounting. ये मैंने दे दिया है कंपनी का नाम Retail Shop Accounting. इस कंपनी को मैं दिल्ली में क्रिएट कर रहा हूँ और बाकी डिटेल्स मैंने कोई एंटर नहीं की है, कंट्रोल ए कर देते हैं। उसके बाद आपके सामने एक स्क्रीन आएगी जिसमें आप लोगों को जीएसटी डिटेल्स एंटर करनी होगी। तो जीएसटी डिटेल्स पर मैं आ जाता हूं और यहां पर एंटर करते हुए मैं जीएसटी नंबर जो है एंटर कर देता हूं।
तो ये भी मैंने एंटर कर दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जीएसटी नंबर भी एंटर कर दिया है और उसके बाद मैं यहाँ पर ई वे बिल का ऑप्शन नो कर देता हूँ, बाकी कंट्रोल ए मैंने कर दिया है। उसके बाद control A and then you see that. आप देख सकते हैं अब हमने कंपनी क्रिएट कर ली है। अब करना कहते हैं काम, चलिए देखते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा, एक पीओएस वाउचर क्रिएट करना पड़ेगा। तो आपको जाना होगा इसके लिए क्रिएट पर, और क्रिएट पर जाने के बाद आप जाएंगे वाउचर टाइप पर और आपको एक नए वाउचर की जरूरत होगी जिसे बोलते हैं पीओएस यानी पॉइंट ऑफ सेल इनवॉइस। तो पॉइंट ऑफ सेल इनवॉइस के लिए आप सेल्स वाउचर का इस्तेमाल नहीं करेंगे और आपको यहाँ पर एक नए वाउचर की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप इसे बनाएंगे और अंडर इसे सेल्स के ही रखेंगे। और दोस्तों आपको क्या करना है, एंटर करते हुए आगे बढ़ना है और वाउचर की नंबरिंग जो आपके पास है वो ऑटोमेटिक ही रखेंगे, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप एडवांस कॉन्फ़िगरेशन को येस कर देंगे। अब एडवांस कॉन्फ़िगरेशन येस क्यों करते हैं और क्या है इसका बेनिफिट, आइए देखते हैं। दोस्तों इसे येस करने पर आपको अगर वाउचर की जो नंबरिंग है, वो जो भी नंबर आए इनवॉइस का, वो आप अपने हाथ में रखना चाहते हैं, आप अपने हिसाब से सेट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना सिर्फ एक काम है, यहाँ पर बताना है कि आप नंबर स्टार्टिंग कहाँ से करना चाहते हैं, वो है वन से। और वन लिखने के बाद आप बताइए कि जो न्यूमेरिकल पार्ट है वो कितना हो, वो थ्री डिजिट का हो, और आप चाहते हैं कि जो भी नंबर हो उसके आगे जीरो पहले से फिल हो, तो आप इसे येस कर दीजिए। उसके बाद आप बताइए जो स्टार्टिंग नंबर है वो आपका क्या हो, तो हमने कहा मेरा स्टार्टिंग नंबर वन होना चाहिए। और उसके बाद ये जो ट्रांजैक्शन हम लोग रिकॉर्ड करेंगे ये हम लोग मंथली बेसिस पर रिकॉर्ड करेंगे, इसलिए मंथ वाइज ये अपने आप ही चेंज हो। और हम चाहते हैं कि जो स्टार्टिंग है उसमें लिखा है कि इस बिलिंग का जो भी इनवॉइस है वो इस तरह से बने, पीओएस स्लैश यानी प्रीफिक्स जो हम लोग फिक्स करना चाहते हैं वो है पीओएस इनवॉइस, पीओएस स्लैश ये हमने प्रीफिक्स कर दिया। उसके साथ साथ हम यहाँ पे सफिक्स बात करें तो प्रीवियस यानी कि जो आपका नंबरिंग के लास्ट में है, नंबरिंग के लास्ट में यहाँ पर बीस इक्कीस की हम लोग कर रहे हैं बिलिंग, तो यहाँ पर बीस इक्कीस लिखा है और इस तरीके से हमने इसे कर दिया है। और दोस्तों इसके बाद हमें करना क्या है, इसके बाद हम एंटर करेंगे और एंटर करने के बाद हम लोग चाहते हैं कि प्रिंट हो, जब इनवॉइस सेव हो तो प्रिंट हो, तो यस बिल्कुल हम लोग चाहते हैं कि प्रिंट हो तो इसे यस करेंगे। और यस करने के बाद आप क्योंकि इस फीचर का इस्तेमाल पीओएस invoicing के लिए करना चाहते हैं तो आप इसे करिए यस पॉइंट ऑफ सेल। जैसे ही आप इसको येस करेंगे आपके पास आएगा कि मैसेज आप क्या टाइप करना चाहते हैं, जो कि आपको लास्ट में मेंशन करना होता है। तो यहां पर आप लिखेंगे thank you, and thank you लिखने के बाद आप लिखेंगे यहां पर विजिट अगेन। आपने देखा होगा रिलायंस फ्रेश की बिलिंग पर ऐसा लिखा रहता है, तो यहां पर विजिट अगेन आप लिखेंगे रिलायंस फ्रेश के बिल्स पर। आप देख सकते हैं, आपने देखा होगा कि आपको ये लास्ट में प्रिंटिंग मैसेज लिखा हुआ मिलता है। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है और एंटर करते हुए इस एंट्री को आप वाउचर टाइप को एक्सेप्ट कर देंगे। तो दोस्तों एक्सेप्ट करने के बाद अब आप चलते हैं एंट्री करेंगे और एंट्री करने के लिए हम लोग यहीं से करते हैं ऑल्ट जी, और ऑल्ट जी करने के बाद आप जाएंगे यहाँ पर क्रिएट वाउचर पर। क्रिएट वाउचर पर आने के बाद आपको प्रेस करना है F8, क्योंकि आपको POS invoicing करनी है, यानी आपको सेल्स नहीं करना है, आपको POS invoice बनाना है, पॉइंट ऑफ सेल, यानी आपको Retail Shop Accounting करनी है। तो यहाँ पर आप POS invoice लें और POS invoice लेने के बाद आप यहाँ पर प्रेस करें डेट, जो आपकी डेट है। तो यहाँ पर हम लोग 2 अप्रैल को एंट्री कर रहे हैं और यहाँ पर देखिए पार्टी के नाम में कुछ नहीं आएगा, because reason is that POS की जो इनवॉइसिंग होती है वो सारी की सारी कैश में होती है। तो यहाँ पर हम लोग जो पार्टी का नेम है वो मेंशन नहीं करेंगे। आप इसे करिए एंटर और जैसे ही आप एंटर करेंगे तो आपके सामने एक स्क्रीन अपीयर होगी जिसमें आप अपने कस्टमर का नाम बता सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग अपने कस्टमर का नाम मेंशन कर देंगे। तो मान लीजिए मैं जो जिसके साथ डील कर रहा हूं वो है एक कस्टमर जिसका नाम अभिषेक है और यहां पर उसका एड्रेस मेंशन कर दीजिए। बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं ये, डिटेल्स हम लोग कस्टमर से मांगते हैं जनरली। अगर आपने देखा होगा तो रिटेल शॉप वाले ये बिलिंग करते समय आप लोगों से आपका एड्रेस और आपका कॉन्टैक्ट नंबर जो है यहाँ पर जो है आपसे एंटर करवाते हैं। तो मैं यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर भी लिख देता हूँ उनका। दोस्तों उसके बाद यहाँ पर बताएंगे स्टेट, वो पर्सन कहाँ पर रहता है उसका स्टेट बताइए। और यहाँ पर एक छोटी सी चीज जो आपको रजिस्ट्रेशन टाइप दिख रहा है, इसमें आपको लेना होगा कंज्यूमर। अब दोस्तों अब कंज्यूमर लेने के बाद आपको प्लेस ऑफ सप्लाई बताना बहुत जरूरी है, इसी पे डिपेंड होगा आपका जीएसटी कैसे कैलकुलेट होगा, क्योंकि यहाँ पर प्लेस ऑफ सप्लाई ही जीएसटी का सबसे बड़ा रूल है। तो यहाँ पर प्लेस ऑफ सप्लाई दिल्ली है, हम उस पर्सन को दिल्ली में ही सेल कर रहे हैं और सेल्स लेजर आपको जरूरी बनाना रहता है। तो यहाँ पर एंटर कीजिए और सेल्स का लेजर, सेल्स अकाउंट जो कि आप बनाते ही हैं ऑलरेडी सेल्स के अंदर भी, तो यहाँ पर आप सेल्स अकाउंट बना लीजिए अंडर सेल्स। उसके बाद यहाँ पर जो है आप गुड्स ले लीजिए और गुड्स लेने के बाद एंटर कीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर आपको आइटम बताना होगा, जो भी आपका आइटम है वो कौन सा है जो आप बेच रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि तीन तरह के जो गुड्स हैं इसमें डील होते हैं। तो यहाँ पर एक ग्रॉसरी का आइटम हम ले लेते हैं। ग्रॉसरी के आइटम्स में हमने ले लिया कोलगेट और कोलगेट लेने के बाद हम लोग यहाँ पर जो है पीसेस में क्रिएट कर देते हैं और पीसेस में क्रिएट करने के बाद हमने किया एंटर। उसके बाद हम लोग यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर देखिए आपको करना होगा सेट ऑल्टर जीएसटी डिटेल को यस, क्योंकि आप चाहते हैं कि इस पर जो आपको जीएसटी है वो आप सेट करें। तो कोलगेट लिख दिया आपने, उसका एचएसएन लिख दिया। उसके बाद यहाँ पर टैक्सेबल लेने के साथ साथ आपको यहाँ पर 12% जीएसटी लगा देना है। अब दोस्तों यहाँ पर अगर आपका ये स्क्रीन इस तरह से नहीं आता है तो आप क्या करें, यहीं पर प्रेस करें F12 और F12 press करके आपको जितने भी ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं सबको यस कर दीजिए। आपको यहाँ पर आपका जो भी जीएसटी रेट है वो डालने के ऑप्शंस मिल जाएंगे। अगर आप लोग ये स्क्रीन थोड़ी सी कम आती है तो आप इस तरह से ला सकते हैं। दोस्तों इसे एंटर कीजिए और एंटर करने के बाद इसे एक्सेप्ट कीजिए। आप जैसे ही आप एक्सेप्ट करेंगे उसके बाद आप देखेंगे आपका कर्सर जो है वो रेट पर रुक जाएगा और यहाँ पर आप बता दें कि कोलगेट का जो पैक है वो आप कितने का ला रहे हैं, वन एटी फाइव रुपीज़ का। तो यहाँ पर हमने एंटर कर दिया है। उसके बाद हम लोग एक और प्रोडक्ट ले लेते हैं, जैसे कि शूज़, जो रीबॉक के शूज़ हैं हम लोग यहाँ पर जो है वो भी एंटर कर देते हैं और उसके साथ साथ हम लोग यहाँ पे भी उसको पीसेस पेयर के अंदर रख देते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर हम लोग बना लेते हैं पेयर्स। तो पेयर्स के अंदर हमने ले लिया है और इसका भी जीएसटी रेट हम लोग कर देंगे येस। और यहाँ पर शूज़ लिखने के बाद हम लोग उसका भी एचएसएन कोड जो है यहाँ पर एंटर कर देते हैं और साथ ही हम टैक्सेबल ले लेंगे। और इस पर जो जीएसटी रेट है वो मैं अलग बता देता हूँ क्योंकि मल्टीपल रेट में हम लोग डील करने वाले हैं। एंटर करिए और यहाँ पे गुड्स लेने के बाद एक्सेप्ट करिए। दोस्तों आप देखिए यहाँ पर आप बता दीजिए जो आपका शूज़ है वो कितने रुपए का है, तो यहाँ पर हमने बता दिया है। और दोस्तों अगली जो एंट्री है उसके लिए हम लोग यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स गुड ले लेते हैं। जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स गुड्स के अंदर हम लोग एक मोबाइल खरीद लेते हैं, तो रेडमी नोट 8 हमने मोबाइल ले लिया। उसके बाद आप देखिए यहाँ पर हमने पीसेस ले लिया है। उसके बाद यहाँ पर करिए येस। येस करने के बाद आप देखिए यहाँ पे रेडमी नोट 8 मैंने लिख दिया है और डिस्क्रिप्शन लिखने के बाद जो है मैं यहाँ पर एचएसएन कोड बता देता हूँ और एचएसएन कोड बताने के बाद टैक्सेबल ले लेते हैं और इसको भी हम लोग जो है 18% में कवर कर लेते हैं। और ये डिफरेंट जीएसटी रेट्स हो गए, हमारे पास दो तरह के रेट्स आ चुके हैं। अब यहाँ पर हम लोग उसका प्राइस बता देते हैं, प्राइस बता देते हैं और उसके बाद हम लोग जो है यहाँ पर जीएसटी लगा देते हैं, क्योंकि यहाँ पर विद इन स्टेट आप लोग प्रोडक्ट डील कर रहे हैं, प्रोडक्ट में डील कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो है आप सीजीएसटी एसजीएसटी लगा सकते हैं। तो बहुत सिंपल तरीके से आप देखें आपका सीजीएसटी और एसजीएसटी यहाँ पर दिखाई देगा और ये जो है आपने बिलिंग कर ली। तो दोस्तों इस तरीके से आपने ये बिलिंग तो कर ली, लेकिन अब बात करते हैं बेसिकली अब जो पेमेंट है वो कस्टमर हमको कई तरह के मोड में करता है, या तो वो मुझे गुड अलग तरह के मोड ऑफ पेमेंट्स अगर मुझे मल्टीपल चाहिए तो यहाँ पर देखिए दोस्तों एक ऑप्शन आता है that's called multiple mode of payment के लिए। तो मल्टीपल मोड ऑफ पेमेंट के लिए आपको करना होगा यहाँ पर ऑल्ट आई, और ऑल्ट आई प्रेस करते ही आप देखेंगे नीचे जो आपको ऑप्शन दिख रहे हैं वहां पर gift voucher, debit card, credit card, cash और चेक का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। अब आप करें एंटर, और एंटर करने के बाद आप यहाँ पे बताएंगे कि जो गिफ्ट वाउचर है, क्योंकि क्या होता है कई बार कस्टमर्स गिफ्ट वाउचर लेकर आते हैं जैसे कि अमेजॉन का और फ्लिपकार्ट का, यानी कि कोई भी गिफ्ट वाउचर उसे मिल सकता है, तो वो दिखाकर उससे डिस्काउंट मिल जाता है। और यहाँ पर हम लोग बना लेंगे कि जैसे कि उसे अमेजॉन का गिफ्ट कार्ड मिला हुआ है और वो रिडीम करवाना चाहता है अमेजॉन गिफ्ट कार्ड, तो हमारा अमेजॉन गिफ्ट कार्ड जो है हमारा वो डेटर के अंदर बनेगा। क्यों? क्योंकि जो पेमेंट है हम लोग को अमेजॉन देने वाला है इस केस में, और गिफ्ट कार्ड की जो भी पेमेंट्स होगी वो मुझे अमेजॉन पे करेगा। तो यहाँ पर मैं उसे डेटर बना देता हूँ और जितना भी वो गिफ्ट कार्ड होगा, जितने का भी होगा, जैसे मान लीजिए वो हज़ार रुपये का गिफ्ट कार्ड है तो हज़ार रुपये जो है मुझे अमेजॉन दे देगा, तो मैं उसे डेटर क्रिएट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर ऑल्ट सी करेंगे और यहाँ पर बैंक बनाएंगे, जिस बैंक में मैं पेमेंट रिसीव करूंगा डेबिट कार्ड के थ्रू। तो मान लीजिए मैंने एसबीआई बैंक बना लिया है और मैं पेमेंट रिसीव करूंगा इस बैंक में, तो यहाँ पर मैं कंट्रोल ए कर देता हूं और मैं यहाँ पर कितने अमाउंट की पेमेंट रिसीव कर रहा हूं बैंक से, तो यहाँ पर मान लीजिए मैं पच्चीस सौ रुपये बैंक में रिसीव कर रहा हूं उसके कार्ड से, तो यहाँ पर उसका कार्ड नंबर मैंने एंटर कर दिया है। और उसके बाद यहाँ पर जो आप पेमेंट रिसीव कर रहे हैं वो तो आप अपने बैंक में ही रिसीव कर रहे हैं। मान लीजिए वो चेक भी दे रहा है आपको, तो एसबीआई से उसने चेक भी दिया है, एसबीआई में आपने डिपॉजिट कर दिया।
और आप यहाँ पे बताएंगे कि कितने अमाउंट का चेक उसने दिया। तो सपोज करिए यहाँ पर मैं बता देता हूँ कि चार हज़ार रुपये का जो चेक है उसने मुझे दिया, लेकिन उसने बैंक कौन सा यूज़ किया वो उसके हाथ में है। तो यहाँ पर वो बताएगा कि अपना बैंक उसका कौन सा है। तो यहाँ पे मान लीजिए मैंने उसको बता दिया कि देना बैंक है उसका, तो देना बैंक का चेक उसने मुझे दिया है। तो यहाँ पर वो अपना चेक नंबर बताएगा और उसके अकॉर्डिंग जो है चेक नंबर जो है छः डिजिट का होगा। चेक नंबर जो है छह डिजिट का होगा, तो यहाँ पर वो चेक नंबर डाल देगा। उसके बाद यहाँ पर जो बाकी पेमेंट्स वो दे रहा है मुझे वो कैश में दे रहा है। तो बाकी पेमेंट्स कितनी बची, बारह हजार रुपए की। अब दोस्तों होता क्या है कि कई बार जो पेमेंट्स होती है वो बारह हजार रुपए की, अब उसके पास चेंज नहीं होते, तो वो पर्सन क्या करता है कि आपको एक्स्ट्रा अमाउंट पे कर देता है। तो यहाँ देख सकते हैं बारह हजार सात एक सौ चौहत्तर रुपये दो पैसे बन रहे हैं। तो वहां पर कस्टमर जो मुझे देगा, मान लीजिए उसके बाद चेंज नहीं है, तो कस्टमर मुझे यहाँ पर बारह हजार दो सौ रुपये पे कर देगा। तो इस तरीके से हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, बैलेंस उसको रिटर्न करना पड़ेगा। तो पच्चीस रुपये अट्ठानवे पैसे यानी छब्बीस रुपये हम लोग उस कस्टमर को रिटर्न कर देंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से एंट्री होगी। तो बैलेंस मुझे जो दिखा रहा है वो मुझे उसे रिटर्न करना ही करना है। अब दोस्तों इस एंट्री को मैंने एक्सेप्ट कर दिया। तो दोस्तों जैसे ही मैं इसे एक्सेप्ट करूंगा आप देखेंगे मेरे सामने प्रिंट खुलेगा। आप प्रिंट का एक बार प्रीव्यू देख लेते हैं कैसा प्रीव्यू आप लोगों को देखने को मिलेगा। और यहाँ देखिए आप जब पेमेंट कर रहे थे तो आपको सारी चीजें यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। आप देखिए Retail Shop Accounting आपकी कंपनी का नाम है, जीएसटी नंबर भी आपको दिखाई दे रहा है। साथ में आपको दिखाई दे रहा है कि POS invoicing का नंबरिंग जो आपकी आ रही थी वो भी अपने आप आ रही है जीरो जीरो वन के हिसाब से। और आप यहाँ पे देखिए डेट भी पता है और आपको टाइमिंग भी पता चल रहा है कि किस टाइम पे आपने बिल जनरेट किया था और जो पार्टी है उसका पूरा का पूरा एड्रेस यहाँ पे दिखाई दे रहा है। साथ ही आपने प्रोडक्ट्स के एचएसएन, क्वांटिटी, रेट सब कुछ दिखाई दे रहा है, विद जीएसटी सब कुछ दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे ये भी पता चल रहा है कि जो गिफ्ट कार्ड है उसने यूज किया है, उसने अपना कार्ड नंबर दिया है, मुझे कार्ड से पेमेंट की है, कितनी पेमेंट मुझे चेक में की है, ये सारी पेमेंट्स मुझे यहाँ पर पता चल रही है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए वो मैसेज भी आ रहा है जो मैंने आपको बताया था कि thank you and visit again का मैसेज भी यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। आप कर दीजिए एस्केप और अब यहाँ पर ये एंट्री हो चुकी है। अब दोस्तों मान लीजिए कि आप यहाँ पर कर रहे हैं एक एंट्री। अब सीधी सी बात है, हम लोगों ने ये भी बात समझी है कि हम लोग को fast mode of payment entry करनी है। तो फास्ट बिलिंग कैसे होगी, आइए, क्योंकि बहुत सारे कस्टमर्स आएंगे, अगर मैं इस तरह से करने लगा तो काफी टाइम लग जाएगा और मुझे फास्ट बिलिंग का तरीका यूज करना है। तो मैं क्या करूंगा, ऑल्टर पे जाऊंगा और ऑल्टर पे जाने के बाद मैं जाऊंगा वाउचर टाइप पर और वाउचर टाइप में मैं वापस से POS इनवॉइस वाला वाउचर जो है ओपन कर लूंगा। उसके बाद मुझे करना सिर्फ एक काम है, यहाँ पे एंटर करते हुए मुझे आना है एंड पर और यहाँ पर बनानी है एक क्लास जिसका नाम रहेगा यहाँ पे रिटेल, Retail Billing। यहाँ पे हम लोग कुछ भी क्लास बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे कहा कि Retail Billing की मैंने क्लास बना ली है और एंटर करने के बाद मैं बताऊंगा कि गिफ्ट वाउचर जो भी मुझे मिलेगा वहां पर मैं गिफ्ट वाउचर बता सकता हूं। जैसे मुझे अमेजॉन के गिफ्ट वाउचर से ही मेरा कॉन्टैक्ट है तो मैं अमेजॉन यहाँ पे गिफ्ट कार्ड ले सकता हूँ और भी मेरे पास कोई गिफ्ट वाउचर है मैं उनका भी एक्सेप्ट करता हूँ, तो यहाँ पर उन सबको भी मैं ले सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं बता दूंगा कि अमेजॉन गिफ्ट कार्ड। उसके बाद मैं यहाँ पे बता दूंगा कि जो मैं मोड ऑफ पेमेंट रिसीव करूंगा कार्ड से वो किस बैंक में रिसीव करूंगा, तो एसबीआई मेरा बैंक होगा। और उसके बाद मैं जो चेक से पेमेंट रिसीव करूंगा वो भी एसबीआई में रिसीव करूंगा और बाकी और जो बाकी पेमेंट मैं रिसीव करूंगा वो भी कैश में ही रिसीव करूंगा। और अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो फिक्स लेजर है वो सेल्स अकाउंट है, वो मुझे लेना नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं सेल्स अकाउंट ले लेता हूँ और एंटर करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर एडिशनल अकाउंटिंग एंट्रीज में मैं यहाँ पर पिकअप कर लूंगा सीजीएसटी और दूसरा लेजर एसजीएसटी। और साथ ही अगर मान लीजिए पार्टी बाहर की पार्टी है, आउटसाइड स्टेट है, तो यहाँ पर मैं आईजीएसटी भी चार्ज कर सकता हूँ। तो दोस्तों मैं चाहता हूँ कि बिल पर ये तीनों के तीनों अपने आप ही आए और मुझे यहाँ पर कुछ सिलेक्ट करने की जरूरत ना पड़े। और ये जो है मैंने यहाँ पर एक्सेप्ट कर दिया। उसके बाद मैं चाहता हूं कि मान लीजिए कई बार होता है कि बिल का अमाउंट जो है काफ़ी पॉइंट्स में है, तो यहाँ पर आपको राउंड ऑफ लेजर की भी जरूरत पड़ेगी। तो हम लोग यहाँ पर राउंड ऑफ का लेजर भी बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर राउंड ऑफ का लेजर जो है क्रिएट कर दिया है और राउंड ऑफ का लेजर क्रिएट करने के बाद उसको रखूंगा मैं इनडायरेक्ट एक्सपेंस। और इनडायरेक्ट एक्सपेंस रखने के बाद मैं यहाँ पर not applicable, और क्योंकि मुझे जीएसटी इस पर नहीं यूज करना है तो मैं यहाँ पर जीएसटी not applicable रखूंगा। और एंटर करने के बाद अब आप देखेंगे जैसे ही आप इस एंट्री को एक्सेप्ट करेंगे और एक्सेप्ट करते ही आपके सामने ये पूछेगा कि आप इस चीज को यूज क्यों कर रहे हैं। यहाँ आप बोलेंगे कि as total amount rounding off के लिए आप यूज कर रहे हैं और नॉर्मल राउंडिंग आप एक रुपए में करना चाहेंगे। तो बहुत ही सिंपल तरीका है। अब देखिए दोस्तों, फिक्स लेजर आपने कर दिए हैं, CGST, SGST, IGST, round off, ये अपने आप ही आएंगे। बाकी गिफ्ट कार्ड भी अपने आप ही सिलेक्टेड होंगे। बस आपको सिर्फ और सिर्फ सेल अकाउंट भी सिलेक्ट नहीं करना, आपका सारा काम और सारा वक्त बच जाएगा। और अब आप एंटर करते हैं और अब आप चलिए एंट्री करके देख लेते हैं। तो चलिए वापस चलते हैं ऑल्ट जी से यहीं पर और क्रिएट वाउचर पर आते हैं और वापस से फिर से प्रेस करते हैं F8। जितनी बार आप सेल एंट्री करेंगे उतनी बार आपको F8 press करना पड़ेगा। यहां पे देखिए पीओएस इनवॉइस आपको दिखाई दे रहा है और यहां पर आपको पीओएस इनवॉइस में रिटेल बिल की एक क्लास दिखाई दे रही है जिसको आपको लेना है, सिलेक्ट करना है। और आप देखिए यहां पर वाउचर की जो नंबरिंग है वो अपने आप ही क्या हो गई, पीओएस 002 हो चुकी है। और दोस्तों ये बहुत ही सिंपल तरीका है, मैंने वहां पर आपको बता दिया है। अब दोस्तों यहां पर आपको करना है जो बिलिंग है वो आप किस दिन कर रहे हैं आप बता दीजिए। जैसे मान लीजिए मैं 1 मई को कर रहा हूं। एंटर करने के बाद आप बताएंगे कस्टमर का नाम। तो जैसे मान लीजिए मैं कस्टमर का नाम यहाँ पे बता देता हूं कुणाल, और ये जो कस्टमर है ये कहाँ का है, इसका एड्रेस और फोन नंबर मुझे बताना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ कि जो कस्टमर है वो आपका इस एड्रेस पर रहता है और यहाँ पर उसका मोबाइल नंबर भी मैं मेंशन कर देता हूँ। तो कस्टमर का जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर जो है आप इस तरीके से मेंशन कर दीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर मोबाइल नंबर देने के साथ साथ उसका स्टेट बताइए और स्टेट बताने के बाद उसे बोलिए कि वो कंज्यूमर है। और यहाँ पर आपने देखा, अब क्या कर सकते हैं, अब आप फटाफट से अपने आइटम को सिलेक्ट करिए, जो, जो भी आइटम वो खरीद रहा है, जैसे कि जो भी आइटम वो खरीद रहा है, यहाँ पर कोलगेट, कोलगेट ले लीजिए। आप देखिए कोलगेट का रेट अपने आप आ चुका है, आपने रेट भी सेट कर दिया था ऑलरेडी, तो रेट भी अपने आप पिकअप हो चुका है। आप देखिए शूज जो है, आप देखिए फटाफट से मैंने शूज लिया और वो भी अपने आप ही आ रहा है पूरा, क्योंकि 560 रुपए का है। एक बार आपने रेट सेट कर दिया, अब आप देखिए आपका काम भी बहुत फास्ट हो रहा है, रेट भी अपने आप आ रहे हैं। और एक खरीदा है शूज, देखिए कमाल की चीज है ना, तो आपके सामने ही है सब कुछ, मैं आपको दिखा रहा हूं बिल्कुल सिंपल तरीके से। आप देखें मैंने यहां पर बिलिंग करने का सबसे फास्ट तरीका देखा। अच्छा दोस्तों यहां पर एक पॉइंट है कि मान लीजिए कि पेयर ऑफ शूजेज आपको चेंज करने हैं, मान लीजिए दो पीसेस लेके आ रहा है या कोलगेट आपको दो पीसेस, तो यहीं पर आप प्रेस करेंगे F12 और आप चाहते हैं कि आप क्वांटिटीज को ऑल्टर करना है आपको। इसका मतलब है आप चाहते हैं कि आप कोई ना कोई जो कि आपकी क्वांटिटी की है वो मॉडिफाई करें, तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर आपको शो मोर डिटेल्स पर यस करना है। और शो मोर डिटेल्स पर यस करने के बाद आप देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा आपके पास, ये देखिए यहाँ पे लिखा है modified the rate during the entry. तो यहाँ पर क्वांटिटी और रेट दोनों ही आप क्या करना चाहते हैं, मॉडिफाई करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, modified the rate field during the entry, आप इसे यस कर दीजिए। तो क्या होगा कि आपको वो अलाउ कर देगा कि आप मॉडिफिकेशन कर पाए इसी एंट्री के अंदर। तो यहाँ पर देखिए इस ऑप्शन को मैं यस करता हूं और यहाँ पर अगर इस ऑप्शन को यस करते हैं तो सिर्फ एक ही ऑप्शन अलाउ करेगा रेट को, और अगर आप चाहते हैं कि आपको सारे ऑप्शन अलाउ करे तो यहाँ पे modify all field during voucher entry, आप इसे यस करें और यस करने के बाद कंट्रोल ए करें। अब आप देखें तो आपको हर फील्ड को अलाउ करेगा एंटर करना। तो यहाँ पर आप देखिए रेट तो नहीं, लेकिन हाँ क्वांटिटी आपको अलाउ कर रहा है। देखिए क्वांटिटी आपको अलाउ कर रहा है, क्वांटिटी आप बढ़ा भी सकते हैं घटा भी सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आपको रेट भी अलाउ करे तो यहाँ पर आप रेट फील्ड को भी येस कर सकते हैं। तो यहाँ पर एफ ट्वेल्व प्रेस करके आपने रेट फील्ड को भी येस कर दिया। अब आप देखिए आपको क्वांटिटी भी अलाउ कर रहा है और आपको रेट भी अलाउ कर रहा है। आप चाहें तो दोनों में से कुछ भी बढ़ा सकते हैं घटा सकते हैं। तो आप देखिए रेट अपने आप ही आ रहे हैं क्योंकि लास्ट रेट जो आपने लिया था उसी के अकॉर्डिंग आपको रेट यहाँ पर मिल रहे हैं। अब आप पेमेंट किससे कर रहे हैं यहाँ पर बता दीजिए। जैसे मान लीजिए मैं पच्चीस सौ की पेमेंट पच्चीस सौ की पेमेंट जो है यहाँ पर अमेजॉन गिफ्ट कार्ड से कर रहा हूँ। उसके बाद जो रिमेनिंग पेमेंट है मैंने यहाँ नहीं की, इसमें नहीं की, स्पेस बार कर दिया, सीधा का सीधा कैश पेमेंट किया है और जो बाकी पेमेंट बचा वो मैंने कैश में कर दिया। तो कैश में मैंने यहाँ पर इतनी पेमेंट कर दी है। यहाँ पर कैश में मैंने जो पेमेंट करी है वो बिल्कुल सेम अमाउंट से मैं पूरा कर सकता हूँ, या तो मैं पूरी पेमेंट कैश में से कर सकता हूँ, या तो मैं सिर्फ छत्तीस हजार सौ रुपये जो है कैश पेमेंट कर सकता हूँ। तो दोस्तों ये देख सकते हैं आप लोग पूरी की पूरी पेमेंट कर दी है और आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑटोमेटिकली CGST, HST और राउंड ऑफ का लेजर भी ऑटोमेटिकली आ चुका है और आपका बिल अमाउंट भी बिल्कुल राउंड ऑफ हो चुका है। तो ये प्रॉब्लम आपके सामने भी नहीं आएगी और दिक्कत खत्म हो जाएगी सारी की सारी। फास्ट बिलिंग हो गई दोस्तों। अब आप चाहें तो यहाँ पर प्रिंट ना लेना चाहें तो एस्केप कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगली बिलिंग कर लीजिए। जैसे मान लीजिए एक और पार्टी है, लेकिन इस बार जो पार्टी है दोबारा से F8 press करते हैं एक बार, alt G, alt G press करके वाउचर पे चलते हैं और वाउचर पे चलने के बाद आप करेंगे यहाँ पर F8 और F8 press करने के बाद आप POS invoice पे जाएंगे, रिटेल बिलिंग लेंगे और रिटेल बिलिंग लेने के बाद आप यहाँ पे फिर से एंट्री पास कर रहे हैं। इस बार पार्टी जो है आपकी कोई और है, तो सपोज करिए मैं यहाँ पर कोई और पार्टी ले लेता हूँ और यहाँ पे है अ, अमित, तो यहाँ पर पार्टी मैंने ले ली अमित। और इस बार जो पार्टी है मेरी वो बाहर की पार्टी है, तो मैंने यहाँ पर बिहार लिख दिया और बिहार की पार्टी है तो यहाँ पर बिहार स्टेट ले लीजिए। और देखिए प्लेस ऑफ सप्लाई अपने आप ही बिहार हो गया है। और यहाँ पर आप चाहते हैं कि वो कंज्यूमर है, रजिस्टर्ड डीलर है, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप कंज्यूमर ले लीजिए। तो यहाँ पर कंज्यूमर लिया और अब देखिए आईजीएसटी अपने आप चार्ज हो जाएगा इस पर। जैसे मान लीजिए मैं कोई भी प्रोडक्ट ले लेता हूँ कोलगेट का, अब देखिए वो तो ऑटोमेटिकली हो चुका है और या आप इसको पीस को मॉडिफाई करना चाहते हैं तो पीसेस को मॉडिफाई कर दिया। देखिए ऑटोमेटिकली जो अमाउंट है आईजीएसटी ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो गया। और अगर आप प्रिंट देखेंगे तो प्रिंट पर भी मैं आपको दिखाऊंगा बहुत तेजी से एंट्री हो चुकी है। तो यहाँ पर मैं आपको कह रहा हूँ कि गिफ्ट कार्ड आपने पंद्रह सौ रुपये का दे दिया, साथ में आपने बाकी की सारी की सारी पेमेंट जो है कार्ड से कर दी। तो दोस्तों इस तरीके से आपकी एंट्री भी एक्सेप्ट हो चुकी है। अब देखिए इसका एक बार प्रिंट देख लेते हैं। अब दोस्तों देख सकते हैं आप लोग इसका प्रिंट भी मैंने आपको दिखा दिया है और बिल्कुल सिंपल तरीके से एंट्री हो चुकी है। अब दोस्तों मैंने आपको बताया था कि अगला पॉइंट हमें ये करना है कि हमें ये जानना है कि हमारी टोटल सेल्स कितनी हुई है और हमें ये जानना है कि हमारे जो, हमने जो मोड ऑफ पेमेंट की है वो कितनी तरह की की है, कहाँ कहाँ की है। तो ये भी जानने के लिए आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे करिए ऑल्ट जी और ऑल्ट जी करने के बाद आप यहाँ पे पीओएस लिखिए और पीओएस लिखने के बाद आप देखेंगे पीओएस वाउचर नाम से आपको रिपोर्ट सेक्शन में मिल जाएगा। तो पीओएस वाउचर पे आप करेंगे क्लिक और अब आप देखेंगे आपकी जितनी भी बिलिंग्स हुई हैं दो अप्रैल को, एक मई को, जो भी बिलिंग्स हुई हैं आप देख सकते हैं उस महीने में आपके सारे बिल्स आपको दिखाई दे रहे हैं और आपका पूरा मोड ऑफ पेमेंट आपको दिखाई दे रहा है कि गिफ्ट से आपका टोटल कलेक्शन कितना है, आपको कार्ड से कितनी पेमेंट रिसीव हुई है, चेक से कितनी हुई है, कैश से कितनी हुई है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। साथ ही अगर आप इसे डिटेल में देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको प्रेस करना होगा F8 और F8 press करने के बाद आप यहाँ पे चाहते हैं कि पार्टी की डिटेल्स भी आपको देखनी है और पार्टी का जो बायर का नाम है वो भी आपको देखना है, उसका एड्रेस भी देखना है, तो आप वो भी यहाँ पर देख सकते हैं और उसका प्रिंट भी आप ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एंटर कर दिया, जितनी भी डिटेल्स आप देखना चाहते हैं एंटर किया और आप देखें यहाँ पर एंटर करने के बाद अब सारी की सारी डिटेल्स उसकी दिखाई देंगी। अब देखिए यहाँ पर पार्टी कौन कौन थी जिसने खरीदा था और उसकी सारी डिटेल्स आप यहीं से एक्सपोर्ट कर लीजिए एक्सेल में और इसे सेव करके रख सकते हैं ताकि पार्टी को आप तुरंत जो है मेल कर सकें या पार्टी को आप तुरंत जो है कांटेक्ट कर सकें। कांटेक्ट करने के लिए आप एक अलग से एक्सेल शीट बना सकते हैं, प्रिपेयर कर सकते हैं। तो ये बहुत ही तरीका अच्छा है जैसे कि आप बिलिंग का फास्ट मोड यूज कर सकते हैं। दोस्तों इसके साथ साथ आप अपनी स्टॉक समरी को भी चेक कर सकते हैं, मेंटेन कर सकते हैं। आप स्टॉक समरी भी चेक करिए, आपका स्टॉक जो है कितना आपके पास मेंटेन है। और इसके साथ साथ आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं जीएसटी रिपोर्ट सेक्शन में। जीएसटी रिपोर्ट सेक्शन में अगर आप आएँ तो जीएसटी आर वन के अंदर अगर आप आएँ तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जितनी भी एंट्रीज आपने की हैं वो बी टू सी के अंदर आपको दिखाई दे रही हैं। तो सारी की सारी एंट्रीज आपको दिखाई दे रही हैं बी टू सी के अंदर। और साथ ही अगर आप जीएसटी थ्री भी खोलेंगे तो वहां पर भी आपको सारी की सारी एंट्रीज दिखाई देंगी। और आउटवर्ड सप्लाई यानी कि विद इन स्टेट जो आपने सप्लाई की थी वो कितनी थी और आउटसाइड स्टेट आपने सप्लाई जो की थी वो कितनी थी और उसमें टैक्स का अमाउंट कितना था, ये सारा का सारा डिटेल्स आपको थ्री बी में दिखाई देगा। तो दोस्तों ये थी सारी की सारी Retail Shop Accounting की बिलिंग। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thank you so much for watching my video. Have a wonderful day दोस्तों, हैप्पी लर्निंग, बाय।